देखिए दोस्तों, कितना बढ़िया सब्जी बना है। जितना बढ़िया देखने में है उतना बढ़िया खाने में भी टेस्टी और मज़ेदार है। ऐसे ही सब्जी बनाएं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे से होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं हरी moong ki sabji. तो इसके लिए देख लेते हैं। मैं यहाँ पर 1 कप मूंग ली हूँ। ऐसे मैं भिगो करके 5 से 6 घंटे तक रख दूँगी। आप चाहें तो भिगो सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही बना सकते हैं, लेकिन भिगो करके बनाने में थोड़ा जल्दी जल्दी हो जाता है। दोस्तों, हरी मूंग की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। देखिए यहाँ पर 5 से 6 घंटे हो चुका है। मैं यहाँ पर धो करके मूंग के दाने ले चुकी हूँ। यहाँ पर हरी मूंग के दाने बिल्कुल फूल चुका है ये। और यहाँ पर मैं आलू भी डाल रही हूँ, आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर दे सकते हैं, लेकिन आलू से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं यहाँ पर अब कुकर में डाल दूँगी इसे। हरे मूंग के दाने को कुकर में डाल लेते हैं। और यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। यहीं पर हम हल्दी पाउडर भी डाल देंगे। और यहीं पर 1.5 कटोरी हम इसमें पानी भी डाल देंगे। देखिए यहाँ पर हम इसमें 1.5 कटोरी पानी डालेंगे। और इसे बंद करके ढक्कन लगा करके 2 सीटी हम इसमें लगा देंगे। चलिए इसे हम गैस पे चढ़ा देते हैं। हम अपने आलू को देख लेते हैं। ये मैं मीडियम साइज के आलू ली हूँ, ये बड़ा साइज में मैं आलू नहीं ली हूँ। और इसमें मैं 3 टुकड़े कर दूँगी। यहीं पर ऐसे ही हमें पीस काट लेना है आलू को। आप जैसा चाहते हैं वैसा काट सकते हैं, चौकोर भी काट सकते हैं, लेकिन ऐसा पीस अच्छा लगता है देखने में। मैं यहाँ पर 1.5 चम्मच तेल डालूँगी। ये सरसों का तेल है। तेल गर्म हो चुका है। अब हम आलू इसमें डाल देंगे। सारे अपने आलू डाल देंगे इसमें। हम यहीं पर नमक थोड़ा डालेंगे इसमें। और यहीं पर हम हल्दी भी थोड़ा डाल देंगे, क्योंकि आलू में कलर आ जाएगी इससे। और मीडियम गैस पे हम छोड़ देंगे। आलू गलने के लिए हम यहाँ पर ढक्कन लगा देंगे। देखिए यहाँ पर 5 मिनट हो चुकी है, आलू भी गल चुका है। हम इसे आलू को निकाल लेते हैं। और इसमें अभी तेल है, इसी में और हम तेल डाल करके अपनी सब्जी के तड़के लगा देंगे। मैं यहाँ पर आधी चम्मच जीरा ली हूँ। और जब जीरा चटक जाए तो हम इसमें गरम मसाले डाल देंगे। लौंग, इलायची, दालचीनी और एक तेज़पत्ते सबको इसमें डाल देंगे। जब चटक जाए तो हम यहाँ पर प्याज भी डाल देंगे। यहाँ पर मैं एक प्याज बड़े साइज में ले रही हूँ। प्याज के छोटे टुकड़े में काट लेंगे। जब प्याज फ्राई हो जाए तो हम इसमें अपने मसाले डाल देंगे। यहाँ पर मैं 2 मिर्ची हरी मिर्च डाल रही हूँ, बीच से चीरा लगा करके। और यहीं पर हम मसाले, यहाँ हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 2 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। और यहाँ पर गैस को मीडियम रखें, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। मैं यहाँ पर 2 टमाटर ले रही हूँ, जिसे छोटे टुकड़े में काट चुकी हूँ। और नमक स्वाद अनुसार डालें। ये ध्यान रखें कि आलू में भी नमक है।
और यहाँ पर मैं 2 चम्मच धनिया पाउडर ले रही हूँ, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच ले रही हूँ। इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। और यहाँ काली मिर्च जीरा पाउडर ले रही हूँ। और थोड़ा हम पानी भी डाल देंगे कि मसाले हमारे भून जाएं। देखिए हमारे हरे मूंग दाल भी उबल चुके हैं। ये देखिए बिल्कुल गल चुका है। मैं इसमें 2 सीटी लगाई हूँ। इसका गैस निकल गया था तो मैं इसके ढक्कन खोली हूँ। देखिए यहाँ पर मसाले भी भून रहे हैं, मसाले भी तेल अब छोड़ रहा है। इसे हम अच्छे से मसाले को भून लेंगे। हमें ये सब्ज़ी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, 15 से 20 मिनट में ये सब्ज़ी बन करके रेडी हो जाती है। चलिए यहाँ पर मसाला भून चुका है। मैं अपने आलू को डाल लेती हूँ। इसमें 1 से 2 बार हम आलू उबले हुए हरे मूंग दाल है उसे हम डाल लेते हैं इसमें। इसे अच्छे से हम चला लेंगे। आपको जितनी तरी की ज़रूरत हो उतना लगा सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये। हमें इसे ज़्यादा, मैं यहीं पर आधी कटोरी पानी भी डाल रही हूँ। हमें इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों चीज़ गला हुआ है, आलू भी और हमारे दाल भी। अब 1 मिनट के लिए हम ढक्कन लगा करके अपनी सब्जी को गैस पे छोड़ देंगे। देखिए 1 मिनट हो चुका है। अब यहाँ पर हम हरा धनिया डाल देंगे। अच्छे से चला करके हम गैस को बंद कर देंगे। ये धीरे धीरे सब्जी अपनी गाढ़ी हो जाएगी, जैसे ठंडी होगी वैसे गाढ़ी हो जाएगी। दोस्तों ये सब्ज़ी बनाने में भी बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, 10 से 20 मिनट में ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। ये सब्ज़ी रोटी चावल पराठे के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.